Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे channel पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे अपने friends के साथ शेयर कीजिएगा। तो पिछले Coding decoding पार्ट सीरीज़ में हमने पढ़ा था Coding decoding, जिससे वन मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी चाइनीज़ Coding decoding, जिससे क्वेश्चन आते हैं फाइव मार्क्स तक के। चाइनीज़ Coding हमेशा प्री में फाइव मार्क्स की पूछी जा सकती है। तो चलिए अब हम अपना ये चाइनीज़ Coding स्टार्ट करते हैं और कुछ मैं आप लोगों को Coding decoding के कुछ अलग टाइप के क्वेश्चंस भी कराऊंगी जिससे वन मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए पहले सबसे पहले हम पढ़ेंगे चाइनीज़ Coding. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने। In a certain code language Ram is going is written as का पा सा, going to the market is written as जो पा जा नी, market is good is written as जा का सो। ये क्या पढ़ रहे हैं हम, का पा सा, ये सब क्या होता है? ये कह रहा है कि राम इज़ गोइंग को लिखा गया है का पा सा। इसमें राम की Coding इन तीनों में से कुछ भी हो सकती है, इज़ की Coding इन तीनों में से कुछ भी हो सकती है और गोइंग की Coding भी इन तीनों में से कुछ भी हो सकती है। अगला सेंटेंस जब हम पढ़ेंगे उस पर लिखा है going to the market. Going to the market पे जो पा जा नी ये लिखा हुआ है। तो गोइंग की भी Coding इन चारों में से कुछ भी हो सकती है, टू की भी हो सकती है कुछ भी, द की भी हो सकती है कुछ भी और मार्केट की भी हो सकती है कुछ भी। वैसे ही अगले सेंटेंस में भी है। तो हम लोगों को इसके सेंटेंस को कंपेयर करके हमें इसकी Coding निकालनी होगी। जैसा कि पहले में लिखा है Ram is going, Ram is going की Coding है का पा सा। वैसे ही गोइंग टू द मार्केट की Coding है जो पा जा नी। अब इन इस वाले सेंटेंस में और इस वाले सेंटेंस की Coding में क्या क्या कॉमन मिल रहा है हमें? का पा सा जो पा जा नी, मतलब पा और पा कॉमन मिल रहा है हमें, पा दोनों में सेम है। अब हम जब हम देखेंगे राम इज़ गोइंग और गोइंग टू द मार्केट में क्या सेम है, गोइंग। इसका कोड हमें ऐसे ही निकालना है, कॉमन को कंपेयर कर हमें दोनों सेंटेंस को कंपेयर करना है, फिर जो भी कॉमन रहेगा वही उसकी Coding निकलती है। इसे बोलते हैं हम चाइनीज़ Coding और चाइनीज़ Coding को ऐसे ही सॉल्व किया जाता है। तो गोइंग का कोड क्या आ गया हमारे पास, पी ए पा। गोइंग का कोड आ गया हमारे पास पा। इसे हम जब भी हम एग्जाम में सॉल्व करेंगे हमें एक साथ सबकी Coding हम पहले छाट छाट के लिख के नहीं रखेंगे, इससे टाइम बहुत वेस्ट होता है। जैसे हमें क्वेश्चन में पूछा गया गोइंग की कोड, तो हम सबसे पहले गोइंग की कोड निकालेंगे और लिख के इसको कॉपी में किनारे रख लेंगे और जहाँ क्वेश्चन रहेगा वहाँ पे टिक मार देंगे, ताकि अगले क्वेश्चन में कभी हमसे पूछ ले इज़ गोइंग की कोड क्या है, तो गोइंग की हमें ढूंढना ना पड़े, हमें कॉपी में लिखी हुई मिले रफ पेज में और हम वहाँ से इसे देख लें। ठीक है, तो राम इज़ गोइंग से हमें गोइंग की कोड मिल गई पा, राम इज़ गोइंग और गोइंग टू द मार्केट से। अगला सेंटेंस है मार्केट, और कुछ कॉमन है कि पहले और दूसरे सेंटेंस में कुछ भी कॉमन नहीं मिल रहा है। दूसरे और तीसरे में देखते हैं अब हम going to the market, market is good. दूसरे और तीसरे में क्या मिल रहा है हमें? मार्केट, मार्केट कॉमन मिल रहा है हमें। तो ऊपर वाले में और जो पा जा नी और जा का सो, इन दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है हमें? जेड ए, जेड ए। और सेंटेंस में क्या कॉमन है? मार्केट और मार्केट। इससे हमें क्या पता चल रहा है? मार्केट, मार्केट की Coding क्या आ गई? जेड ए। तो गोइंग की Coding आई थी हमारी पी ए, मार्केट की Coding आ गई हमारी जेड ए। और क्या है दूसरे और तीसरे सेंटेंस में कॉमन? कुछ भी नहीं है। दूसरे और तीसरे सेंटेंस में कॉमन कुछ भी नहीं है। अब हम पहले और तीसरे सेंटेंस को ले लेते हैं। Ram is going, market is good, दोनों में क्या कॉमन है? इज़। इज़ की Coding क्या हो सकती है? का पा सा और जा का सो, दोनों में का और का कॉमन है, मतलब इज़ की Coding क्या आ गई हमारी? का। तो गोइंग की Coding आई हमारी पी ए, गोइंग की Coding आ गई हमारी पी ए, और मार्केट की Coding आ गई हमारी जेड ए, और इज़ की Coding आ गई हमारी के ए। वैसे ही अब मार्केट और इज़ निकल गया हमारे तीसरे सेंटेंस से, अब बचा क्या? गुड। तो जा और का तो मिल गया है, तो बचा क्या? सो, मतलब गुड की Coding क्या हो गई हमारी? सो। गुड की Coding आ गई हमारी सो। वैसे ही ऊपर वाले में राम इज़ गोइंग, इज़ की Coding हम पहले और तीसरे सेंटेंस से निकाल चुके हैं, गोइंग की Coding हम निकाल चुके हैं पहले और दूसरे सेंटेंस से, तो बचा क्या पहले सेंटेंस में? राम। तो राम की Coding क्या हो जाएगी? बचा क्या? का, पा और सा में क्या बचा हुआ है हमारा? का हो चुका है और पा हो चुका है, बचा क्या हमारा? सा। तो राम की Coding क्या आ गई? सा। अब दूसरे नंबर के सेंटेंस में क्या बचा? राम इज़ गोइंग पहले से हो चुका है, मार्केट इज़ गुड तीसरे से हो चुका है पूरा। दूसरे से going to the market, going और मार्केट भी हो चुका है हमारा, बचा क्या? टू और द. टू और द हमारा बचा हुआ है। टू और द को हम कैसे लिख सकते हैं? टू और द. टू से आ गया हमारा टू और द, बचा क्या है? जो पा जा नी में क्या क्या बचा हमारा? पा हो चुका है, जा हो चुका है, बचा क्या? जो और नी, जो और नी बचा है, और ये जो और नी ही जो है वो क्या है? टू की Coding है। अब टू की Coding और द की Coding हम और कहीं से हमें कुछ मिल रहा है क्या? क्लू नहीं मिल रहा, मतलब टू और द की Coding क्या है? ऑप्शनल चलेगी, जो भी हो सकती है और नी भी हो सकती है। ठीक है, क्या क्या मिला हमें? गोइंग से मिला हमें पी ए, इज़ का मिला हमें के ए, मार्केट का मिला हमें जेड ए, राम का मिला हमें एस ए, गुड का मिला हमें सो और टू और द का मिला हमें जो और नी। ठीक है, अब क्वेश्चन किस तरीके से आएगा, तो चलिए चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। P A stand for, P A stand for, P A की Coding क्या निकाली थी अभी हमने, गोइंग। क्वेश्चन से आप देख सकते हैं पी ए की Coding क्या है, गोइंग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गोइंग। ऐसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा ऑप्शन दिया रहेगा, इसमें आपको वर्ड्स दिए रहेंगे। तो हम सेकंड नंबर का हमारा पी ए की Coding आ रही गोइंग, तो हम सेकंड नंबर के ऑप्शन पे टिक कर देंगे। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Market, market coded as, market क्या कोड किया था हमने, जेड ए। आप क्वेश्चन से देख सकते हैं दूसरे और तीसरे नंबर की Coding से जेड ए निकाला था हमने, तो जेड ए क्या हो गया हमारा, इसके आंसर हो गया। ये भी जो जोन से नंबर पे रहेगा ऑप्शन उसे हम टिक कर देंगे। अगला है हमारा द स्टैंड फॉर, तो हमने क्या निकाला था, टू और द का निकाला हमने, जो और नी। तो अब हम इसको कैसे बताएंगे कि इसका क्या होगा, या तो ऑप्शन में दिए रहेगा, द की Coding पूछा तो द का हमें पता नहीं जो है कि नहीं है, तो ऑप्शन में दिए रहेगा या तो C N D, that means can not be determine, Hindi में निर्धारित नहीं किया जा सकता क्योंकि इसमें जो है कि नहीं हम नहीं बता सकते। तो अगर आप इंग्लिश में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन तो लिखना C N D can not be determined, और एक दिया रहेगा आ, Hindi में दिया रहेगा निर्धारित नहीं किया जा सकता। वैसे ही अगर ये ऑप्शन में नहीं दिया होगा तो ऑप्शन में दिया होगा आपका जो और नी, तो हम क्या करेंगे, इसे टिक करेंगे। और हमेशा देखना जब भी रहेगा ये दोनों एक साथ कभी भी नहीं आएंगे, या तो ये आएगा या तो ये आएगा। तो ये रहेगा तो हम ये लगा देंगे, ये रहेगा तो हम ये लगा देंगे। और अगर ये दोनों भी ऑप्शन में नहीं रहा तो एक रहेगा नॉट, मतलब नन ऑफ दिस, Hindi में इनमें से कुछ भी नहीं। ठीक है, आई होप सो कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा। जब हमें कोड पहचान नहीं पाते, हम दो से ज़्यादा Coding दी होगी, एक से ज़्यादा Coding दी होगी, एक तो फिक्स रहती है, एक से ज़्यादा अगर दो आ गई, तीन आ गई, तो हम क्या करेंगे, सी एन डी लगाते हैं, आंसर कैन नॉट बी डिटरमिन्ड या फिर नन ऑफ दीज, और या फिर दोनों तीनों जो भी लिखा रहेगा उसे हम लगा देंगे, जो और नहीं लिखा रहेगा तो हम उसे लगा देंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। राम इज़ गुड, इसे कैसे कोड किया गया है, Ram is good coded as, Ram is good को कैसे कोड किया जाएगा, तो राम की Coding आ जाएगी हमारी एस ए, गुड की Coding आ जाएगी हमारी सो, इस की Coding आ जाएगी का, सा सो का। और ये याद रखना जब भी इसका दिया रहेगा तो जैसे ऑप्शन में अगर दिया हुआ है पहला, दूसरा, तीसरा, तो अब हम Ram is good, Ram is good का तो ऐसे हो रहा है सा, इसका का, इसका सो, तो ज़रूरी नहीं कि ये इसी क्रम में हो, इसके ही अकॉर्डिंग लिखा हो कि राम पहले आए तो ऐसे होना चाहिए, इस इस उसके बाद आए तो के होना चाहिए, नहीं। अगर हमारा सा सो का कुछ भी लिखा रहे तो हम उसे टिक कर देंगे और एक ही लिखा रहेगा, ऐसे अलग अलग नहीं लिखा रहेगा। ठीक है, और या फिर के ए पहले आ जाए, कुछ भी हो सकता है, तो हमें वैसे ही कोड करना है इसको। ठीक है, तो ये रहा हमारा एक coding, चाइनीज़ coding decoding का चार क्वेश्चन मैंने आप लोगों को सॉल्व करा दिया। तो चल चलिए बढ़ते हैं अब हम इसके अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है you are beautiful is written as हो एक्स ए और J A. You are beautiful को लिखा गया है हो एक्स ए और जे ए। वैसे ही दे आर वेरी स्मार्ट को लिखा गया है ला एम ओ एक्स ए और डी ए, ठीक। वैसे ही यू आर वेलकम को लिखा गया है X A H O S I, ठीक, ये लिखा गया है। तो वैसे ही हम इसमें कैसे देखेंगे, यू आर ब्यूटीफुल पहला सेंटेंस और दूसरा सेंटेंस लेंगे, दे आर वेरी स्मार्ट, इसमें पहले और दूसरे सेंटेंस में कॉमन क्या मिल रहा है हमें, आर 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 और, और इसकी Coding में हमें क्या मिल रहा है कॉमन, एक्स ए और एक्स ए। तो मतलब आर की Coding क्या हो गई हमारी एक्स ए, ये क्या हो गई हमारी आर की Coding. दूसरे और तीसरे सेंटेंस को अब हम लेते हैं, और कुछ मिल रहा है क्या पहले और दूसरे में? नहीं। दूसरे और तीसरे में क्या मिल रहा है, they are very smart, you are welcome, इसमें भी आर आर कॉमन है, आर की तो हमें मिल चुकी है, और कुछ कॉमन है क्या? नहीं। अब हम क्या करेंगे, पहले और तीसरे सेंटेंस को लेकर चलेंगे। You are very, you are beautiful और you are welcome, R R U U common मिल रहा है, आर की हम निकाल चुके हैं, बचा क्या you, X A X A तो है हमारी आर की, और यू की क्या हो जाएगी हमारी H O J A H O S I, मतलब क्या मिल रहा है हमें H O H O common मिल रहा है हमें। तो ये किसकी Coding हो गई, यू की। अब पहले सेंटेंस में हम यू और आर की निकाल चुके हैं, तो ये जे ए बचा वो किसका हो गया, ब्यूटीफुल का। और तीसरे सेंटेंस में हम निकाल चुके हैं एक्स ए आर की, एच ओ यू की, तो वेलकम की क्या हो गई, एस आई, वेलकम की हो गई। और बीच वाले सेंटेंस में हम कुछ बोल नहीं सकते, they are, they are are की तो निकाल लिए, दे वेरी स्मार्ट इसकी हम बोल नहीं सकते, ला मो और डी ए है, इसका क्या होगा हम बोल नहीं सकते। तो अगर इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो हम क्या लगा देंगे, सी एन डी ऑप्शन में चूज़ कर लेंगे, या फिर ये तीनों वर्ड दिए रहेंगे उसे हम चूज़ करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसके क्वेश्चन इससे रिलेटेड क्या है, very is coded as, very को कैसे कोड किया गया है। तो वेरी में पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन और पांचवा ऑप्शन दिया रहेगा। या तो कहीं पे आपका लिखा रहेगा C N D can not be determined, तो हम इसे टिक कर देंगे, या फिर हमारा कहीं पे ऑप्शन में ये नहीं दिया हुआ रहेगा तो हमारा दिया हुआ रहेगा वेरी के लिए L A oblique M O oblique D A, तो हम क्या करेंगे इसे चूज़ कर लेंगे, ठीक है। और ये भी अगर ऑप्शन में नहीं दिया हो तो कहीं पे ऑप्शन में दिया रहेगा नन ऑफ दिस, तो हम इसे टिक कर लेंगे। ये तीनों एक साथ कभी भी नहीं आएगा, मोस्ट प्रोबेबली आता है ये, उसके बाद आता है ये, उसके बाद आता है ये। ये वैसे बहुत कम ही आता है नन ऑफ दिस, क्योंकि हमेशा सी एन डी या एल ओ ये ऑप्शन पे जो दिया हुआ है वो दिया रहेगा, ठीक। तो सी एन डी हम चूज़ कर लेंगे, सी एन डी नहीं होगा तो हम ये चूज़ कर लेंगे, और ये नहीं होगा तो हम ये चूज़ कर लेंगे, ठीक है।
तो चलिए इसके अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Beautiful is coded as, beautiful को कैसे कोड किया गया? हमने पहले वाले सेंटेंस से क्या निकाला था, यू और आर की Coding निकाल ली थी जो कि थी एच ओ और एक्स ए। तो बचा क्या था हमारा ब्यूटीफुल और बचा क्या था जे ए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा जे ए, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। People are welcome, people are welcome लिखा है तो पीपल के तो हमने पढ़ी नहीं है भाई, क्योंकि ये सेंटेंस में दी हुई नहीं रहे, तो अब इसका हम कैसे निकालेंगे? तो ये ऑप्शन दिया रहेगा आपके पास पांच ऑप्शन, ठीक है। और हमें पता है आर की क्या है, एक्स ए है, वेलकम की क्या है, एस आई है, वेलकम की एस आई है और आर की क्या है, एक्स ए है। अब क्या दिए देखेंगे हम, जब ये सॉल्व करेंगे हम इसे क्वेश्चन, तो हम जाएंगे सबसे पहले ऑप्शन की तरफ। हर ऑप्शन में एक्स ए और एस आई को हम चेक करेंगे। जिस ऑप्शन में एक्स ए और एस आई रहेगा उसे तो हम चूज़ करेंगे, बाकी क्वेश्चन को हटा देंगे। जैसे इनमें मान लो दूसरे में एक्स ए और एस आई नहीं है, चौथे में भी नहीं है, तो और एक पांचों ऑप्शन दिया हमारा नन ऑफ दिस या सी एन डी जो भी, ठीक है। तो पहले में दिया हुआ एक्स ए एस आई, दूसरे में दिया हुआ एक्स ए एस आई। पहले ऑप्शन में मान लो दिया है एच ओ भी लिखा हुआ है और दूसरे ऑप्शन में मान लो लिखा है एच ई। तो अब हम देखेंगे हमारे क्वेश्चन में एच ओ है क्या किसी का कोड, तो एच ओ है मतलब ये क्या हो सकता है, नहीं हो सकता। ये क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि पीपल हमारे में कोड में नहीं लिखा हुआ है सेंटेंस में, पर एच ओ हमारे कोड में है। अब हमें ऐसा ढूंढना है जो हमारे सेंटेंस में पीपल नहीं है तो कोड में भी उसका कोड ना हो। एच ई, एच ई है क्या हमारे में किसी की Coding, एच ई हमारे में किसी की Coding नहीं है, मतलब ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगर ये भी ना दिया हो तो हम क्या करेंगे, नन ऑफ दिस या सी एन डी, ठीक है। आई होप सो कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा। तो ये दो क्वेश्चन हो गए चाइनीज़ Coding decoding के, फाइव मार्क्स के इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि क्या है, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। ये क्वेश्चन वन मार्क्स के पूछे जाते हैं और चाइनीज़ Coding decoding जो आएगा वो फाइव मार्क्स का आएगा। दोनों ही प्री में पूछे जाते हैं, दोनों ही मेंस में नहीं पूछे जाते हैं। Coding decoding से कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो कि मैंने इसे आप लोग को पहले पार्ट में भी पढ़ाया था, वो उससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। वन मार्क्स के आएंगे क्वेश्चन आएंगे तो, और अगर इस टाइप के क्वेश्चन जो अभी हम ये पढ़ेंगे उससे आएंगे तो भी वन मार्क्स के आएंगे, और अगर इस टाइप से चाइनीज़ Coding decoding से आ गए तो पाँच मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं। जैसे कि क्वेश्चन हमारा sun is called moon, moon is called planet, planet is called earth, earth is called garden, then where do we live. मतलब सूरज को कहा जाता है चंद्रमा, चंद्रमा को कहा जाता है प्लेनेट, प्लेनेट को कहा जाता है अर्थ, अर्थ मतलब समझते हैं पृथ्वी, पृथ्वी कहा जाता है गार्डन मतलब बगीचा। Then what where do we live मतलब हम कहाँ रहते हैं। तो फिर हम रहते कहाँ पे हैं, हम रहते हैं अर्थ पे, और अर्थ को क्या बोला जा रहा है, अर्थ इज कॉल्ड गार्डन। मतलब आंसर क्या आएगा हमारा, गार्डन, क्योंकि अर्थ को क्या बोला जा रहा है, गार्डन। हम रहते कहाँ पे, हम रहते हैं अर्थ में, और अर्थ को क्या कहा जाता है, earth is called garden. Earth को बोला जा रहा है गार्डन, मतलब हम कहाँ पे रहते हैं, गार्डन पे। मतलब इसका ऑप्शन जो दिया रहेगा उस पर हम क्या चूज़ करेंगे, गार्डन। गार्डन जहाँ पे लिखा रहेगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए इस तरीके का एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। जैसे ये रहा हमारा अगला question, mango is called orange, orange is called red, red is called pink, pink is called banana, then what is the colour of blood. आम को कहा जाता है संतरा, संतरा को कहा जाता है लाल, लाल को कहा जाता है गुलाबी, तो और गुलाबी को कहा जाता है केला। Then what is the colour of blood. तो ब्लड का कलर क्या होता है? ब्लड का कलर रहता है हमारा रेड। और रेड को क्या बोला जा रहा है? रेड किसको बोला जा रहा है ये नहीं करना है कि orange is called red, red is called pink, ऐसा नहीं। देखो दो तरीके से आप इसमें इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं। Orange is called red, orange को क्या बोला जाता है? रेड। तो हम ये ऑप्शन नहीं लगा देंगे कि ऑरेंज आया हमारा और हमने इसको टिक कर दिया, और ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा ये? क्योंकि ब्लड का कलर होता है हमारा रेड, और हमें रेड को हम क्या बोल रहे हैं, रेड किसको बोल रहे हैं ये नहीं, रेड को हम क्या कह रहे हैं, रेड को क्या बोलते हैं, हम क्या बोलते हैं रेड को पिंक, मतलब इसका ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा? Pink. Red is called pink, red को क्या आज कहा जा रहा है? पिंक। तो ब्लड का कलर क्या होता है? रेड, मतलब आंसर क्या हो गया? पिंक। रेड का कलर होता है ब्लड, नहीं, ब्लड का कलर होता है रेड, और रेड को क्या बोला जा रहा है? रेड को कहा जा रहा है पिंक। रेड को, लाल कलर को हम गुलाबी कलर बोलते हैं, तो हमारा खून का कलर क्या हो जाएगा? पिंक। ठीक है, इस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ये एग्जाम में वन मार्क्स से पूछा जाता है। चलिए एक और चलते हैं, मैथ से रिलेटेड क्वेश्चन Coding decoding में पूछा जाता है। For example plus minus into divide, इसको किसी कोड से कोड कर दिया जाएगा और एक क्वेश्चन दिया जाएगा, हमें उसको सॉल्व करना होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है if P, P means into, Q means divide, R means plus और S means minus, then eighty S forty R two P eight Q four is equal to what. ठीक, मतलब यदि P का मतलब गुणा करना हो रहा है, Q का मतलब भाग देना हो रहा है, R का मतलब जोड़ना हो रहा है, S का मतलब घटाना हो रहा है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो चलिए इसको हम सॉल्व करना सीखते हैं। हमारा क्वेश्चन है eighty S forty R two P eight Q four. सबसे पहले हम इसको कोड कर लेंगे। एटी एस का मतलब क्या है हमारे क्वेश्चन में? एस का मतलब है S means minus, eighty minus forty, R, R means plus two, P means, P means into eight, eight Q means, Q means divided four. ठीक, तो हमें क्या मिला? Eighty minus forty plus two into eight divided by four. Eighty में से फोर्टी को घटाना है और दो को गुणा करना है आठ से और भाग देना है चार से, उसके बाद इसकी वैल्यू को क्या करना है? जोड़ देना है। ठीक है, एटी माइनस फोर्टी, तो आप लोगों को ये तो बॉडमास तो पढ़ा ही होगा आप लोगों ने मैथ्स में, बचपन पे ये पढ़ाया जाता है बॉडमास। बॉडमास का मतलब होता है सबसे पहले हम किस चिन्ह को, किसके साइन को हम पहले सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, उसके बाद ऑफ सॉल्व करते हैं। ब्रैकेट मतलब कोष्टक, ऑफ मतलब जो का लिखा रहता है उसे हम सॉल्व करते हैं। जैसे दो का दस परसेंट ऐसा पढ़ते थे ना हम, दस का दो परसेंट ऐसे वाला का, ऑफ का two percent of ten, ten percent of two ऐसा। डी डिवाइडेड करते हैं, भाग देते हैं, भाग देने के बाद गुणा किया जाता है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई के बाद एडिशन किया जाता है मतलब जोड़ा जाता है, और जोड़ने के बाद बाद क्या किया जाता है, इसे सब्सट्रैक्ट किया जाता है मतलब माइनस किया जाता है, घटाया जाता है। ठीक, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, eighty minus forty plus two into eight divided by four, तो टू इंटू एट है डिवाइडेड बाई क्या है, फोर है, तो इसे हम सॉल्व कर लेंगे। फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो इसका आंसर क्या मिल जाएगा, दो गुणा दो मतलब two into two is equal to four. इतना को सॉल्व करने पर मिला हमें क्या, फोर। अब क्या बचा हमारे पास, eighty minus forty plus four. Eighty में से फोर्टी माइनस कर दिए तो क्या बचा, फोर्टी प्लस फोर। इसका आंसर क्या आ जाएगा, चवालीस। जहाँ पे चवालीस लिखा रहेगा फोर्टी फोर, वो हमारा क्या रहेगा, आंसर रहेगा। आप लोगों को समझ आ रहा होगा, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो चलिए चलते हैं अब हम इस, इसी टाइप के एक और क्वेश्चन पे। एक बार वीडियो को पॉज कीजिएगा और इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। फिर देखिएगा कि आपने सही बनाया या गलत बनाया है। वैसे ही हमारा अगला क्वेश्चन है हैज़। हैज़ मतलब क्या है, प्लस एट द रेट मतलब क्या है, डिवाइडेड, एस मतलब नहीं सॉरी डॉलर मतलब क्या है, माइनस, और एंड मतलब क्या है, into. Then fifty four at the rate three hashtag five and six dollar eighteen is equal to what, मतलब इसको हमें सॉल्व करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। Fifty four at the rate, at the rate मतलब क्या लिखा है हमारा, एट द रेट मतलब है डिवाइडेड, थ्री तो थ्री लिख दिए, हैज़, हैज़ मतलब क्या है, प्लस, प्लस कर लिया, फाइव तो फाइव, एंड, एंड मतलब into, six six, dollar dollar मतलब क्या लिखा है हमारा, माइनस, फिर एटीन तो एटीन। इसका आंसर क्या आएगा, तो चलिए बनाते हैं ये। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिवीज़न करेंगे। तो फिफ्टी फोर अपॉन थ्री मतलब एटीन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तीन एकम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, अट्ठारह तिया कितना होता है चौवन, तो ये कितना आ गया हमारा एटीन। प्लस का प्लस कर देंगे, फाइव इंटू सिक्स, इंटू करेंगे डिवाइडेड के बाद, फाइव इंटू सिक्स, पाँच छक्के तीस, थर्टी आ गया ये, माइनस एटीन, तो प्लस एटीन और माइनस एटीन, प्लस माइनस कट गया, अट्ठारह में से अट्ठारह गया तो ज़ीरो, तो आंसर कितना बचा हमारे पास थर्टी। तो जहाँ भी हमारे ऑप्शन में थर्टी लिखा रहेगा हम उसे टिक कर देंगे और ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, आई होप सो कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा। इस टाइप का एक और क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, तो चलिए चलते हैं हम इस टाइप के एक और क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है हमारा ये, Cloud, C L O U D, cloud को कैसे कोड किया गया है? Two six three eight five. ये बहुत ईजी रहता है, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाता है ये। दूसरा है हमारा P D U double L, इसका क्या कोड किया गया है? Nine eight sorry nine five eight six six. हमें निकालना है अब L P D O C का कोड। तो कैसे इसको देख के क्या समझ आ रहा है, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले आप दिमाग लगाना, जो हमने इसे पहले पार्ट सीरीज़ में पढ़ी थी ये उस टाइप का क्वेश्चन नहीं होगा। और अगर आप लोग को लग रहा है कि ये उस टाइप का क्वेश्चन है तो सबसे पहले जब इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आप उसको कैसे देखना कि जो इन दोनों में कॉमन है। अगर हम जो हमने पहले पार्ट सीरीज़ में पढ़ा था उसमें भी आप ये देख सकते हैं कि अगर दोनों में कॉमन है, क्या है, जैसे सी है, सी इसमें है क्या नहीं, एल है, एल है इसमें, एल का कोड यहाँ इसके नीचे जस्ट देखना सिक्स है, इन दोनों के नीचे भी सिक्स है, मतलब एल की Coding क्या ले लिया है इसने, सिक्स ले लिया। ऐसा तो कहीं नहीं है, ऐसा होगा मतलब ये इस टाइप की Coding है, ऐसा नहीं है मतलब क्या है वो हमने जो पहले पार्ट में पढ़ी थी उस टाइप की Coding है, ठीक। तो मैंने आप लोग को इसमें पहचान करना सिखा दिया। एल की Coding दी हुई है सिक्स, एल दूसरे नंबर पे है, पहले दूसरे नंबर पे है, दूसरे नंबर पे इसकी Coding दी हुई है सिक्स, और एल इधर से क्या है लास्ट से लास्ट है और सेकंड लास्ट है, मतलब इनमें भी सिक्स और सिक्स है, मतलब एल की Coding क्या आ रही है सिक्स। अब देखते हैं हम ओ को, ओ है क्या नहीं, यू है क्या, यू है यहाँ पे फोर्थ नंबर पे जिसका कोड है एट, यहाँ से है थर्ड नंबर पे जिसका कोड है एट, मतलब यू का कोड क्या आ रहा है हमारा एट। वैसे ही डी है लास्ट पे जिसका कोड है फाइव, डी है सेकंड पे जिसका कोड है फाइव, मतलब डी का कोड क्या आ रहा है फाइव आ रहा है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए हमारा क्वेश्चन क्या है, L P D O C का हमें कोड निकालना है। तो हम क्वेश्चन पे देख पा रहे हैं कि एल, एल जो है क्लाउड में सेकंड पे आ रहा है जिसका सिक्स है, और इन दोनों में लास्ट में आ रहा है जिसका सिक्स है, ठीक है भाई। अगला है हमारा पी, पी सिर्फ सेकंड वाले में और फर्स्ट नंबर पे है, उसकी Coding क्या दी हुई है नाइन। डी, डी सेकंड पे आ रहा है फाइव और डी लास्ट पे आ रहा है उस पर फाइव, ठीक है भाई। अगला है हमारा ओ, ओ क्लाउड पे थर्ड नंबर पे आ रहा है ओ जिसकी Coding क्या है थ्री, तो मतलब थ्री। सी फर्स्ट नंबर पे आ रहा है उसकी Coding क्या है टू, मतलब टू। जहाँ पे ये ऑप्शन दिया रहेगा वो हमारा आंसर रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेके चलते हैं हम Shyam. Shyam is written as S H Y A M. Shyam क्या है फाइव वन टू थ्री सेवन, ठीक है भाई। राम, राम को कैसे कोड किया गया है नौ नाइन थ्री सेवन। हमें निकालना है शर्मा का कोड। एस, एस है फाइव पे, एस फाइव आ गया। इन दोनों में क्या कॉमन है ए और एम, ए और एम, ए का थ्री, ए का थ्री, एम का सेवन, एम का सेवन, मतलब इसकी भी Coding वैसी की की गई है। तो शर्मा का निकालना है तो एस का क्या आ गया हमारा फाइव, एस का आ गया हमारा फाइव, ए एच का आ गया हमारा वन, ए का आ गया हमारा थ्री, आर का क्या आ गया हमारा आर नाइन, आर का आ गया nine, S H A R M का आ गया हमारा सेवन, ए का आ गया हमारा थ्री। मतलब जहाँ पे भी five one three nine seven three दिया रहेगा वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये हमने आज पढ़ा चाइनीज़ Coding decoding और ये कुछ क्वेश्चन से Coding decoding के जो कि वन मार्क्स के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। चाइनीज़ Coding decoding आएगा फाइव मार्क्स का, ये हमेशा प्री एग्जाम में पूछा जाता है। अब हम कल पढ़ेंगे एक दूसरी कंडीशनल Coding, जिसके दो टाइप में आप लोगों को पढ़ाऊंगी। एक कंडीशनल Coding एक पढ़ेंगे और एक, एक और Coding पढ़ेंगे जो कि पूछी जाती है हमेशा मेंस में। मेंस में से क्वेश्चन आते हैं। और कंडीशनल Coding का एक टाइप है जो कि प्री में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, वो भी पीओ के एग्जाम में, क्लर्क के एग्जाम में नहीं पूछा जाता है वाली Coding. ये पीओ के एग्जाम में रहेगा। और कल जो हम पढ़ेंगे वो मेंस लेवल का रहेगा। और कुछ क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो जिनकी मतलब प्री लेवल के टाइप भी रहेगी, बट प्री में वो नहीं पूछा जाएगा। कल जो हम पढ़ेंगे वो मेंस का रहेगा और मेंस में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं वो हम कल सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को एंड अप करते हैं। और आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए अब हम वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.